सर, इजराइल के प्रधानमंत्री ने अमेरिका पर आरोप लगाए हैं कि वह हथियार भेजने में देरी और आनाकानी कर रहा है। इजराइल के प्रधानमंत्री ने अपनी War Cabinet भी भंग कर दी है। इस सबका इजराइल हमास संघर्ष पर क्या असर पड़ सकता है?
नीरज जी देखिए, अभी जो हमास और इजराइल की युद्ध चल रहा है वहाँ पर, वो कोई जो है अभी किसी निर्णायक मोड़ पर नहीं पहुँचा है। अभी तक नहीं पता। इजराइल तो अपने यहाँ चलाया जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है, गाजा मतलब आखिरी तक छोर तक पहुँच गया, लेकिन हमास का खात्मा अभी तक नहीं हुआ। हिजबुल्लाह उधर दूसरी तरफ एक्टिव हो गया है काफ़ी, जब से उसका लीडर मारा गया है इजराइल की बॉम्बिंग में। तो हौतीज़ अलग एक्टिव हैं। तो अभी कोई कई ऐसी कमी नज़र नहीं आती है, ऐसा अचीवमेंट नहीं लगता कि बहुत कुछ हासिल हो गया हो। लेकिन ये ज़रूर नज़र आ रहा है लोगों को, सबको दिखाई पड़ रहा है कि मानवीय त्रासदी जो है वो बढ़ गई है गाजा में। लाखों लोग विस्थापित हुए हैं। अब टोटल कुल मिलाया जाए तो तकरीबन अड़तीस हज़ार हज़ार के आसपास पैलेस्टीनियंस मारे गए हैं, जो रिकॉर्डेड है। साठ परसेंट उसमें बच्चे और आ, महिलाएं हैं। कितनी ज़्यादा, पचहत्तर परसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर नुकसान हो गया। कहा तो ये जा रहा है कि जितना इजराइल में नहीं हुआ उससे ज़्यादा परसेंटेज वाइज नुकसान इंफ्रास्ट्रक्चर का गाजा में हुआ है। फूड और खाने पीने और बाकी जो चीज़ें हैं उसकी हालात देखिए, दुनिया के सारे देश और यूएन यूएनओ तो हमेशा ये कह रहा है कि बहुत ज़्यादा ही त्रासदी हो रही है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के ने क्या फैसला दिया है वो सब हम जानते हैं, जो कि इजराइल के ख़िलाफ़ है, इवन हमास के भी खिलाफ है। और joe Biden जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, खुद भी नहीं इसके विरुद्ध हैं जिस तरह से नेतन्याहू वहाँ गाजा का ऑपरेशन चला रहे हैं। खुद नेतन्याहू के जो कैबिनेट के उसके अंदर इसके ऊपर एकमत नहीं थी, इनके खुद के जो मिनिस्टर्स हैं उनमें एकमत नहीं थी और इनको भंग करना पड़ा अपनी War Cabinet जो बनी थी, अपोजिशन और राइट विंग इनके जो एमपी थे उनको, लीडर्स थे उनको लेकर के। तो ये चीज़ें वहाँ चल रही हैं और इस सब का इफेक्ट इसके ऊपर पड़ा है। joe Biden अपनी नाराज़गी जता चुके हैं कि जिस तरह से हैंडल कर रहे हैं नेतन्याहू गाजा, वहाँ की लड़ाई।
उनकी आर्मी ने, आईडीएफ इजराइल डिफेंस फोर्सेज ने कहा है कि वो युद्ध विराम करेंगे 10 से 11 घंटे का, जिससे कि सहायता पहुंच सके। हालांकि कहा यह जा रहा है कि एक तरफा है और नेतन्याहू इसके खिलाफ हैं, लेकिन उनकी आर्मी ने कहा है कि हमने जो लीडर्स का डिसीजन है उसके मुताबिक ही काम कर रहे हैं। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं। और एक और चीज़ इसमें कि जो लोग हैं इजराइल के, वो भी खिलाफ हैं नेतन्याहू के। वो चाहते हैं कि खास करके हॉस्टेजेस के बीच में को लाने में कुछ कोई मदद नहीं मिली। वो चाहते हैं कि जो है युद्ध विराम हो। इनके कैबिनेट के राइट विंग के जो लोग हैं वो नहीं चाहते हैं, बेन ग्वीर और बाकी जो लोग हैं वो चाहते नहीं हैं कि युद्ध विराम हो जब तक कि हमास का खात्मा ना हो। तो ये कुछ चीज़ें थी जिसकी वजह से ये दोनों में दरार थोड़ी पहले ही से पड़ रही थी अमेरिका और इनके बीच में। और अभी नेतन्याहू ने जो एक सोशल मीडिया चैनल पर एक बात कही है कि उनको जो है अमेरिका कुछ हथियार जो है रोक के रखा हुआ है, नहीं दे रहा है। हालांकि अमेरिका ने क्लैरिफाई किया है कि कि जो चीज़ें चाहिए वो दी जा रही हैं, लेकिन प्रक्रिया जो है वो फॉलो कर रहे हैं पूरा अपना नीचे से लेके ऊपर तक, कांग्रेस के अप्रूवल तक का, उसमें थोड़ा समय लगता है। लेकिन हमें अच्छी तरह याद है कि देखिए मई के महीने में जो Biden ने रोक दिया था या अमेरिका ने रोक दिया था इनको 2000 पाउंड के बम जो बॉम्ब्स चाहिए थे इजराइल को, तो अभी तक रुका हुआ है, क्योंकि उसका उससे बहुत ज़्यादा कोलैटरल डैमेज हो रहा था, नुकसान हो रहा था सिविलियंस का, इंफ्रास्ट्रक्चर का, इस वजह से रोक दिया गया था। और देखिए <clears throat> ब्लिंकन जो है अभी गए थे, जो अमेरिका के जो विदेश सचिव हैं वो अभी गए थे इजराइल में, और वहाँ पर उन्होंने कहा कि मीडिया में उन्होंने बोला है कि एक शिपमेंट को जो छोड़ करके बाकी सब जो है नॉर्मली आ रहा है। तो ये मतलब आपस का जो थोड़ा दरार है वो उजागर हुआ है। हालांकि नेतन्याहू ने भी कोई डिटेल्स नहीं दी हैं इसमें कि कौन से हथियार हैं जो उनको नहीं मिल पा रहे हैं, लेकिन जो उनको ज़रूरत है इस समय वो artillery, ammunition, rockets, short range missiles, इन सबों की ज़्यादा ज़रूरत है, एयर डिफेंस। तो ये जो चीज़ें हैं वो मांग रहे हैं। वहाँ तक उन्होंने यहाँ तक बोला है कि give me tools will finish the job faster, कि आप मुझे हमें औजार दीजिए, हथियार दीजिए और हम अपना काम बहुत जल्दी ख़त्म कर देंगे। इन्होंने इनफैक्ट चर्चिल ने, मिस्टर चर्चिल जो प्रधानमंत्री थे इंग्लैंड के, उन्होंने वर्ल्ड वॉर टू में ये चीज़ बोली थी कि give us weapons and will do the job, कि आप हमें हथियार दीजिए, हम अपना काम पूरा करेंगे। उसी को इन्होंने इस थोड़ा रीवर्डिंग करके बोला है। तो ये जो ये भी कहा जा रहा है दूसरी तरफ से कि अभी भी इजराइल के पास राफा में जो अपना उन्होंने मकसद लिया है, जो जितना जो करना चाहते हैं उसके लिए हथियार मौजूद हैं। लेकिन आप नॉर्थ में देखिए, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ गई है, लड़ाई हिजबुल्लाह से, काफ़ी जगह, काफ़ी गांव खाली करने पड़े हैं इजराइल को वहाँ से। हिजबुल्लाह भी काफ़ी वहाँ पर बॉम्बिंग करने लगा है, रॉकेट्स चलाने लगा है, आर्टिलरी वहाँ से उसने फायरिंग शुरू कर दी है। तो ये जो चीज़ें हैं ये इनके ऊपर और स्ट्रेस डाल रही है और इनको और ज़्यादा हथियार एमुनिशन की ज़रूरत पड़ रही है। हालांकि ये भी है कि अभी भी अभी सीनेट ने 18 बिलियन डॉलर का एक पैकेज इजराइल के लिए हथियार एमुनिशन के लिए दिया है, लेकिन जिसमें कि 50 तकरीबन एफ फिफ्टीन लड़ाकू विमान भी हैं, लेकिन इनको जो है अभी जो अम्यूनिशन चाहिए जिसकी कमी हो रही है वो जल्दी चाहते हैं नेतन्याहू। अब देखिए इनकी War Cabinet की जहां तक बात है, उन्होंने भंग किया है। ये अक्टूबर के जो हादसा हुआ था सात अक्टूबर को, उसके बाद बनी थी अपोजिशन और राइट विंग के लोगों को लेकर के कि मिल करके वो लड़ाई करेंगे। और उसमें बेनी गांट्ज भी थे, और गैंट्ज जो हैं वो अपोजि एक रिटायर्ड जनरल हैं जो कि अपोजिशन में थे इजरा इनके नेतन्याहू के, लेकिन वो कैबिनेट में आए। अब उन्होंने रिजाइन कर दिया क्योंकि उनका ये कहना है कि जिस तरह नेतन्याहू रास्ते से भटक गए हैं और जिस तरह से ऑपरेशन चलना चाहिए वो नहीं चल रहा है। वो इस पक्ष में है कि कुछ हद तक शांति प्रस्ताव माना जाए और विड्रॉ किए अपने जो हॉस्टेजेज हैं उनको रिलीज कराया जाए और उसके बाद जो है आगे <clears throat> बढ़ा जाए। वो चाहते नहीं थे कि लड़ाई, वो उनका ये कहना है कि नेतन्याहू जानबूझ करके लड़ाई बढ़ा रहे हैं, मकसद में कामयाब नहीं होना चाहते हैं क्योंकि उनको अपने कुर्सी का डर है कि इलेक्शंस नहीं कराना चाहते हैं कि इलेक्शन अगर हो जाएंगे जो होने हैं तो उसमें वो जीत नहीं पाएंगे। तो ये चीज़ उन्होंने कहा, उन्होंने कहा जो स्ट्रेटजी है वो ठीक नहीं है। पब्लिक ओपिनियन भी जैसे मैंने कहा नेतन्याहू के अगेंस्ट जा रही है कि स्लो प्रोग्रेस हो रही है लड़ाई में, और जो हमास है वो भी अपने हमला जारी किया किए हुए है, हॉस्टेजेज वापस नहीं आ रहे हैं। तो ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा नेतन्याहू के अगेंस्ट में जा रहा है और इसलिए <clears throat> वो सीज फायर डील, देखिए इतने दिन से सीज फायर डील <clears throat> जो अमेरिका ने दिया था, जो कि यूनाइटेड नेशंस ने भी पास कर दिया, सिक्योरिटी काउंसिल से भी पास हो गया है, और कहा जा रहा था, अमेरिका ने कहा था कि ये नेतन्याहू की डील है, इजराइल की डील है।
लेकिन ना तो अभी तक इजराइल और ना ही हमास ने पूरी तरह हाँ की है उस डील के लिए। तो ये जो है, लगता नहीं कि लड़ाई इतनी जल्दी ख़त्म होगी। और जहाँ तक अभी है, इन्होंने वार के, चूँकि कैबिनेट भंग कर दी War Cabinet अपनी, तो अब जितने भी डिसीजंस हैं वो नेतन्याहू नेतन्याहू ही लेंगे, अपने जो इनके कुछ मेंबर्स हैं उनको साथ में लेकर के। और अगर ये न्यूज़ सही है जो हम पहले कह रहे थे कि इजराइल के जो मिलिट्री कमांडर्स हैं और नेतन्याहू के बीच में भी अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। और क्योंकि ये अगर दोनों में से कोई एक्सेप्ट नहीं करता पीस डील और अगर ऐसे ही चलती रहेगी तो लड़ाई बहुत जल्दी रुकेगी नहीं, आगे बढ़ती रहेगी, जो कि एक मानवीय त्रासदी में बदल गई है और, और आगे बढ़ेगी, जो दुनिया के या लोकल जो मिडिल ईस्ट है उसके हित में नहीं होगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।